गुड मॉर्निंग। जैसा कि आप लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे, रिक्वेस्ट किस चीज़ के लिए था, जो ओल्ड सिलेबस के बच्चे हैं ना, उन लोगों की रिक्वेस्ट थी कि सर ओल्ड सिलेबस का भी RTP आप अपलोड कर दीजिए, डिस्कशन हो जाए ओल्ड सिलेबस पे। और ओल्ड सिलेबस पे हम लोग डिस्कशन के लिए अब तैयार हैं, ठीक है। अ, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो न्यू सिलेबस की RTP में ऑलरेडी कवर्ड है, तो यहाँ जो मैं डिस्कशन करूँगा और वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ उसकी लिंक, किसकी, न्यू सिलेबस की, बता दूँगा कौन सा क्वेश्चन नंबर है। तो स्पेशली यहाँ जो डिस्कशन होगा वो किसका होगा, RTP old syllabus. It means new syllabus वाले बच्चों के लिए ये जो वीडियो डल रहा है ये इरेलीवेंट है, काम का नहीं, ठीक है सर। तो चलो आ जाते हैं। RTP आपके पास होगा तो आप ओपन कर लोगे और हम बात करेंगे सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन जो कि कैपिटल बजटिंग से उठाया गया। कैपिटल बजटिंग सीधी सी बात है, न्यू सिलेबस वालों के लिए ये वीडियो ही इरेलीवेंट है, काम का नहीं है, तो आप ना देखें तो चल जाएगा। लिखा SS company is considering the replacement, ठीक है जी, रिप्लेसमेंट करना है, हाँ क्या करना चाहते हो सर, कैपिटल बजटिंग का रिप्लेसमेंट करना चाहते हो, हमारे पास पहले से कोई मशीन है with a new machine, new machine खरीदना है। Purchase price of new machine कितने का, 26 लाख, चलो ठीक, 26 लैक्स की न्यू मशीन आएगी। लाइफ कितनी है, 8 साल, ठीक है, 8 साल ही हमारे काम का होगा। The company follow straight line method, SLM, straight line method of depreciation on the original investment, on the original scrap value is not considered for the purpose of depreciation. सीधी सीधी बात बोला, स्क्रैप वैल्यू माइनस मत करना, SLM method से डेप्रिसिएशन लगाना। The other expenses to be incurred for the new machine. Installation खर्च का कितना है, 9000, तो सीधी सी बात है, हमें बचपन से मालूम है कि इंस्टॉलेशन का खर्चा कैपिटलाइज होगा, तो मशीन जो 26 लाख की है उसमें 9000 हम और ऐड कर देंगे। फीस पेड कर रहे हो किसको, कंसल्टेंट को, कि एडवाइस दीजिए कि न्यू मशीन खरीदना, तो भाई ये भी वन टाइम का खर्चा, तो क्या ये भी कैपिटलाइज होगा? यस, तो ये भी हम यहाँ जोड़ देंगे, मशीनरी की कीमत में ये ऐड हो जाएगा, this is cost of machine हो जाएगा। एडिशनल वर्किंग कैपिटल लग रहा है 17,000, ये इसमें नहीं जुड़ेगा, cash outflow additional working capital लग रहा है, वर्किंग कैपिटल कितना, 17,000। और हम अच्छे से जानते हैं ये जो वर्किंग कैपिटल लगता है ये लास्ट में क्या हो जाता है, रिकवर हो जाता है, रिलीज हो जाता है। और बोला कब, 8 साल बाद रिलीज हो जाएगा, बोला भी है, और अगर नहीं भी बोलता तो भी रिलीज हो जाता, मैं ये मानता।
यहाँ तक समझ। बोले हमारे पास क्योंकि रिप्लेसमेंट का क्वेश्चन है, क्यों तो हमारे पास ऑलरेडी एक मशीन होगी होगी, यस, और एग्जिस्टिंग मशीन है और उसकी बुक वैल्यू डब्ल्यू डी वी कितनी है, 76,000। बुक वैल्यू एग्जिस्टिंग मशीन की है 76,000। सर जी इसको बेचोगे तो यस, और इसको कितने में बेचोगे, 12,500 में इसको बेच सकते हो, 12,500 में। Dismantling of this machine would cost, ओहो 12,500 में बड़ी मुश्किल से बिकेगी, और 12,500 में बिकेगी मशीन पर 12,500 माइनस खर्च भी हो जाएगा 4,500, तो नेट जो है ना, नेट वो मुझे 8,000 रुपये मिलेगा। बताओ भाई, 76,000 की मशीन, एग्जिस्टिंग मशीन, क्योंकि आज हम न्यू मशीन खरीद रहे हैं तो ओल्ड मशीन तो बेचना पड़ेगा, और बेचोगे तो 8,000 रुपए की बिकेगी, तो यार ये तो लॉस हो गया। This is capital loss. और कैपिटल लॉस पे क्या टैक्स सेविंग होता है? यस, देख लेते हैं, 76,000 माइनस 8,000, 68,000 इंटू टैक्स का रेट दिया है क्या, 35%, 35%, तो कैपिटल लॉस है 23,800। Tax saving, tax saving on capital loss, और 8,000 ये मिलेगा और ये मेरा बचेगा प्लस 8,000, तो 31,800, 31,800 किसको बेचने से, अगर हम आज ओल्ड मशीन को बेचे तो 8,000 रुपये मिलेगा और 23,800 रुपये टैक्स जाने से बचेगा। This is tax saving on capital loss. तो टोटल मिलाकर ओल्ड मशीन से आज के दिन मुझे कितने का फायदा है, 31,800। नो डाउट न्यू मशीन में पैसा जाएगा, पर ओल्ड मशीन को बेच के आज की आज में मुझे पैसे भी तो मिलेंगे। ओके सर, ठीक है, यहाँ तक आगे बढ़े। ये दे दिया। अब काम की चीज है ये annual earning before tax but after depreciation, earning before tax after depreciation, ठीक है, डेप्रिसिएशन माइनस हो चुका है। From the new machine would be 3,15,000, ठीक। सर इसको क्या बोलोगे? इसको मैं बोलूँगा earning profit before tax, profit before tax ही होगा, तो इसमें क्या करना पड़ेगा, टैक्स माइनस कर देंगे और क्या ऐड कर देंगे, डेप्रिसिएशन एड बैक कर देंगे। Require rate of return 13% बताइए कि ठीक है 8 साल है प्रोजेक्ट, तो ये तो काम बहुत ईजी है, क्वेश्चन में कुछ ज़्यादा मुश्किल होना नहीं चाहिए। सबसे पहले इन्होंने क्या किया देख लेते हैं। चलो जी देखिए क्या क्या है। 26 लाख रुपए की मशीन हो गई, ठीक है, इंस्टॉलेशन खर्च ऐड हो गया, ठीक, ये भी हो गया, तो 26,15,000 की पड़ी मशीन, छब्बीस लाख twenty six lakh fifteen thousand. और 8 साल में डेप्रिसिएशन लगाना तो ये आ गया आपका डेप्रिसिएशन का अमाउंट चाहिए चाहिए था। अब हम सी एफ ए टी निकाल लेते हैं एक बार। सी एफ ए टी कैसे निकलेगा?
ये देखो सी एफ ए टी इस तरह से निकलेगा। E B profit before tax दिया है तीन लाख पंद्रह हजार, टैक्स पैंतीस परसेंट, तो ये आ गया profit after tax. Depreciation add back हो गया, तो इसका नाम क्या रहेगा? इसका नाम रहेगा C F A T, this is C F A T. कितने साल तक आएगा ये? आठ साल तक। ठीक है, आगे चलें। ये मैंने आपको किसकी बात कर रहा था, मैं ये कह रहा था अगर हम आज ही बेच दे किसको, ओल्ड मशीन को, तो कितना पैसा मिलेगा? आंसर कितना जाएगा? थर्टी वन एट हंड्रेड। कैसे आया? बारह हज़ार पाँच सौ में से साढ़े चार हज़ार का खर्च है तो आठ हज़ार, और सेवेंटी सिक्स में तो सिक्सटी एट कैपिटल लॉस, तेईस हज़ार आठ सौ ये और आठ हज़ार ये, इन दोनों को ऐड करोगे तो थर्टी वन एट हंड्रेड। बस ये सब कुछ वर्किंग की ज़रूरत है। अब उसके बाद एनपीवी निकाल लेते हैं। एनपीवी जी है एक से आठ साल तक कितना आएगा? Five three one six two five. ये कहाँ से आया आपका? C F A T five three one six two five, ठीक है। और थर्टीन परसेंट का फैक्टर आप कैलकुलेटर से नहीं निकालोगे क्योंकि दिया हुआ है क्वेश्चन में, तो आप सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन का जो फैक्टर है ना वो यूज करोगे, फोर पॉइंट एट। और वर्किंग कैपिटल रिलीज होगा उसका भी हम देख लेते देख लेते क्वेश्चन में क्या है। ये आ गया हमारा, इसमें कोई शक नहीं है। इसके अलावा क्या जीरो पीरियड में मशीनरी बेचने से थर्टी वन एट हंड्रेड मिलेगा? यस। और वर्किंग कैपिटल आठवें साल में हमें सत्रह हजार वापस रिकवर हो जाएगा? यस। इन तीनों को जोड़ के ये आ गया मेरा present value of cash inflow. पर पैसा जाएगा भी तो छब्बीस लाख रुपए मशीनरी पे, सत्रह हजार रुपए ये पे, इन दोनों को ऐड करोगे तो ये आ जाएगा present value of cash outflow. Inflow minus outflow करोगे तो एनपीवी, और एनपीवी नेगेटिव है तो क्या प्रोजेक्ट वायबल है? Project is not viable. अगर मैं कहूँ कैपिटल बजटिंग में रिप्लेसमेंट का क्वेश्चन है, यस। क्या बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है? यस, कोई शक ही नहीं। आगे चलते हैं question number two. Question number two भी आपका देखा जाए तो कैपिटल बजटिंग का ही है। देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर टू क्या बोल रहा है। देखा, Airborne Limited wants to take advantage of a new government scheme of connecting smaller town and wants to purchase turboprop airplane. सीधी सी बात है, क्या खरीदना भैया? प्लेन खरीदना है सर। कितना कॉस्ट पड़ा? पांच करोड़ रुपए कॉस्ट पड़ा, प्लेन खरीदना है, ठीक। और हम चार सेक्टर में इसे उड़ा सकते हैं, ठीक है जी। Company had provided the following estimate of its cost and revenue. Cost discounting कितने परसेंट से करना? सोलह परसेंट से डिस्काउंटिंग करना। And the company depreciate is its asset. पच्चीस साल में डेप्रिसिएशन लगाना है, ट्वेंटी फाइव ईयर्स में। और कौन सी मेथड से? स्ट्रेट लाइन। तो डेप्रिसिएशन का अमाउंट तो निकल जाएगा पांच करोड़, पांच करोड़ पाँच करोड़ डिवाइड किससे कर दोगे, ट्वेंटी फाइव से, तो क्या निकल जाएगा हमारा, डेप्रिसिएशन तो निकल ही जाएगा। अब भी टैक्स का रेट कितना है, thirty percent. Under the new government scheme it enjoyed hundred percent tax waiver for first. सुनो भाई सुनो, एक फायदा है, कुछ नया प्रोजेक्ट पे गवर्नमेंट की स्कीम है कि आपको तीन साल तक टैक्स नहीं देना पड़ेगा, जितनी भी कमाई होगी हंड्रेड परसेंट, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। बचा पच्चीस साल, बाद में देखेंगे। कितने पैसेंजर, साठ पैसेंजर है टोटल कैपेसिटी, पर सारे पैसेंजर थोड़ी ऑक्यूपाइड का ऑक्यूपेशन ऑक्यूपाइड कितना, अस्सी परसेंट पैसेंजर मान लो ऑन एन एवरेज, ठीक है। और एक है पर एयरक्राफ्ट नंबर ऑफ ट्रिप्स चार, चार ट्रिप चलती है, ठीक है। Okay sir, sir round trip है क्या, कॉस्टिंग बीच में मत लाना, राउंड ट्रिप नहीं ट्रिप, ठीक। एवरेज, अच्छा अब ये काम की चीज है, हाँ जी, एक पैसेंजर से कितना रुपए वसूल करते हो टिकट का, दो हजार रुपए, ठीक है। और खर्च भी तो आएगा, यस, दो लाख पच, दो सौ, दो करोड़ पचास लाख खर्चा है annual, annual cost of man. Airport handling charges per day के बेसिस पे दस हजार रुपये खर्चा पर डे का air, airport handling charges, plane वगैरह जहाँ हैंडलिंग होता है, ठीक है, मतलब एयरपोर्ट का खर्चा है। रिपेयर का खर्चा है एनुअल है ये, चलो ये भी एनुअल है, ये डेली है भाई पचहत्तर हज़ार, बड़ी समस्या है। कुछ डेली बेसिस पे दे दिया, कुछ एनुअल बेसिस पे दे दिया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, हम कर लेंगे मैनेज, इतना तो कर ही सकते। The cost with the exception of airport handling, बोले एयरपोर्ट हैंडलिंग कॉस्ट को छोड़कर सारी की सारी कॉस्ट दस परसेंट से बढ़ेगी। ओके, तो एयरपोर्ट हैंडलिंग कॉस्ट को हम छोड़ देते हैं, इसको छोड़ देते हैं, इसके अलावा कॉस्ट बढ़ेगा, रेवेन्यू की बात नहीं हो रही, cost, annual cost, man power, repair का खर्चा और ऑपरेटिंग, ये तीनों के तीनों बढ़ेगा कितने परसेंट से, दस परसेंट से। और ऑपरेशनल कैपेसिटी जो अभी कितना प्रतिशत है, एटी परसेंट, बोले ये कितना हो जाएगा, नाइन्टी परसेंट हो जाएगा, कब से, थर्ड ईयर से। पहले साल दूसरे साल अस्सी अस्सी परसेंट ही कैपेसिटी यूटिलाइजेशन होगा, थर्ड ईयर से कितना, नाइन्टी परसेंट। अच्छा, the certainty equivalent approach use करना है। सर्टेनिटी इक्विवेलेंट अप्रोच में जो भी एक्सपेक्टेड कैश फ्लो होगा, एक्सपेक्टेड, उसको सी फैक्टर से मल्टीप्लाई कर देंगे, point eight, point nine, point seven five, point seven, मतलब कितने साल का ले रहा हूँ, अच्छा पाँच ही साल का। बोले प्रोजेक्ट एयर जो है प्लेन चलेगा तो पच्चीस साल, पर हमें पाँच साल का कैश फ्लो से ही डिसाइड करना है कि हमें प्रोजेक्ट एक्सेप्ट करना, मतलब पाँच साल में रिकवर हो जाना चाहिए सर जी, पच्चीस साल का बाद में। बोले पाँच साल सर्टिनिटी जो है वो हम पाँच साल का देखेंगे बस कैश फ्लो, और उसके हिसाब से डिसाइड करेंगे।
ठीक है, सी फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे और मान के चल रहा हूँ कि 16% रिस्क फ्री, क्योंकि ये रिस्क सी फैक्टर से मल्टीप्लाई किया तो वो आ गया रिस्क फ्री कैश फ्लो को रिस्क फ्री रेट से डिस्काउंटिंग करेंगे और रिस्क फ्री डिस्काउंट ये 16% रिस्क फ्री मान के चल रहा हूँ। और एक साल में 365 दिन होता है। सर करेंगे कैसे क्वेश्चन? करना तो वैसे कुछ भी नहीं, सी एफ ए टी निकालना, आंसर निकालना, इसमें कुछ नहीं है। देखो कैश आउटफ्लो तो दिख रहा है आपको 500 लाख, और कैश इनफ्लो में हम देखेंगे ये हो गया हमारा सेल्स, उसमें से खर्चे माइनस कर देंगे, 5 साल का सी एफ ए टी निकाल लेंगे। सेल्स वैल्यूज तो कुछ है नहीं है, तो बस हो गया खत्म। चलो आओ देखिए, सबसे पहले इन्होंने क्या किया, RTP का क्वेश्चन है तो उसी के हिसाब से करवा रहा हूँ। क्या किया सर, सबसे पहले इन्होंने डेप्रिसिएशन निकाल लिया 20 लाख, ठीक, बहुत अच्छे। उसके बाद उन्होंने कहा पैसेंजर की कैपेसिटी, ये ईयर 1 है, ये 2 है, ये 3 है, ये 4 है, 5 है, ठीक है। पैसेंजर की कैपेसिटी बोले 60 है, पहले 2 साल कितना परसेंट, 80% और फिर कितना 90%, ठीक है। और कितना ट्रिप होगा, बोले 4 ट्रिप होगा, और एक पैसेंजर से कितना 2000, तो एक दिन में 4 ट्रिप है तो नंबर ऑफ डेज 365, सबको मल्टीप्लाई होगा, सीधी सी बात है। एक बार देख लेते हैं चेक करके, 60 का यूटिलाइजेशन 80% मतलब 48 पैसेंजर इंटू 2001 से किराया इंटू 4 बार आना जाना इंटू एक साल में 365, ये आ गया। This is sales, ये आ गया आपका सेल्स। कितने साल का सेल्स आ गया, पाँच, पाँच साल का सेल्स। सिंपल था, कॉस्ट वाले जिन्होंने कॉस्ट कर रखा उनके लिए तो ये बच्चा क्वेश्चन हो गया। अच्छा खर्च भी देख लेते हैं, सेल्स माइनस, वैसे तो मैं यही निपटा देता पर ठीक है पीएम ने जैसा कर रखा। एक तो मैन पावर कॉस्ट 10% से बढ़ेगा तो 250 लाख है, बढ़ाकर देखूँ कि 250 लाख, 2 करोड़ 50 लाख प्लस 10%, 275 प्लस 10%, ठीक है फिर तो चल जाएगा। इसके अलावा एयरपोर्ट हैंडलिंग कॉस्ट में चेंज नहीं होगा, लेकिन एयरपोर्ट हैंडलिंग कॉस्ट जो था ना वो सर जी एक दिन का था 10,000, तो 365 दिन का देख लो, 10,000 इंटू तीन सौ पैंसठ तो thirty six lakh fifty thousand, ये भी ठीक है, इसमें चेंज नहीं होगा। रिपेयर का खर्चा क्या एनुअल था? रिपेयर का खर्चा तो एनुअल था शायद, पर इसमें चेंज होगा, 10% से बढ़ा देना, ये दस परसेंट, दस परसेंट, दस परसेंट, दस percent. Daily operating expenses, daily बोला है, डेली, तो पहले एक दिन का कितना था, 75,000 इंटू तीन सौ पैंसठ, ठीक है, ये, ये अभी का, अब 10% से बढ़ाओ प्लस 10%, ठीक है, तो ये आ गया अपना टोटल कॉस्ट।
सर इसमें अभी तक डेप्रिसिएशन ली, नहीं लिया गया, नहीं लिया गया। आगे देखते हैं क्या गया। अब ये एक स्टेटमेंट बना और बस खत्म। मैं तो वही मैंने कहा ना, क्या ये सारा काम एक ही स्टेटमेंट में हो सकता था? या ये जबरदस्ती हम बना रहे हैं। सुनो, ये थोड़ा सा मिसप्रिंट है, ये ईयर वन है, ये ईयर टू है, ये ईयर थ्री फोर फाइव। तो इसे realisation working note number one से उठाया, cost of operation working note number two से हुआ, डेप्रिसिएशन भी माइनस कर दिया, तो ये आ गया प्रॉफिट बिफोर टैक्स। टैक्स पहले तीन साल लगना ही नहीं है, चौथे साल लगेगा, पांचवें साल लगेगा टैक्स, तो क्या आ जाएगा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। फिर वापस डेप्रिसिएशन को एड बैक कर लिया, two eight one five six two five zero minus बीस लाख, ये यहाँ प्रिंट हुआ। आप मेरे ख्याल से जो आपका RTP है ना उसमें सही होगा, आप इसको देख लीजिएगा। पर ये जो आप कैश फ्लो आया है ये ठीक, इसको आप मल्टीप्लाई करोगे सी फैक्टर से, क्वेश्चन में दिया है, तो ये आ गया आपका सर्टेन कैश फ्लो, या फिर आप क्या बोल सकते हो रिस्क फ्री कैश फ्लो, और इसको रिस्क फ्री रेट से डिस्काउंटिंग करोगे। और मेरा ये मानना है कि सोलह परसेंट रिस्क फ्री रेट है, तो ये डिस्काउंटिंग करके जो आया this is present value of cash inflow. Salvage value कुछ दिया नहीं है। और आउटफ्लो कितना पचास लाख। क्या एनपीवी पॉजिटिव है? यस। अगर एनपीवी पॉजिटिव है तो क्या प्रोजेक्ट हमारे लिए वायबल है? यस। खत्म। अच्छा क्वेश्चन था, बड़ा क्वेश्चन था और इतना भी मुश्किल नहीं था। अगर आप कॉस्ट कर रहे हो, कॉस्ट पढ़ा हुआ है आपने, तो इतना मुश्किल नहीं आएगा सर। तो question number three, question number three leasing से उठाया गया है। लिखा है robust technology and IT company, purchase करना है, परचेस किया था, हेड, हेड लिखा हेड मतलब परचेस किया था। क्या परचेस किया था? प्रिंटर। कब परचेस किया था? पांच साल पहले। ठीक, पांच साल पहले जो प्रिंटर परचेस किया था उसको रिप्लेस करना है। ठीक है। Cost of the printer was, जो परचेस किया था उसका कॉस्ट था पचहत्तर लाख रुपए, डेप्रिसिएशन जो था वो एस एल एम दस साल के लिए, मतलब दस पाँच साल और लाइफ बाकी है। The printer are अभी कितने में बेच सकते हो? अभी साढ़े सात लाख रुपए में प्रिंटर बिक सकता है। The printer are expected to realise rupees seven lakh fifty thousand. ठीक है, आगे चलते हैं। There is a proposal to replace all the printers in the company. As a finance manager you are presented with the following alternative. Sir जी हम रिप्लेस करना चाहते हैं प्रिंटर और हम कुछ नई मशीन खरीदना चाहते हैं, तो देखते हैं कि क्या है। पहला प्रपोजल ये है, purchase a new class of sophisticated network printer. नया प्रिंटर कितने का पड़ रहा है सर? बोले 100 लाख रुपए का प्रिंटर पड़ेगा। डेप्रिसिएशन कितने साल में? बोले 5 साल में। एक्सपेंसेस एक्सपेक्टेड टू रियलाइज 10 लाख एट the, 10 लाख रुपए मिलेगा लास्ट में। The purchase could either be fund through a loan, 14% repayable in 5 equal. ठीक है भाई, आप एक काम करो, 100 लाख रुपया का प्रिंटर चाहिए तो 100 लाख रुपया फाइनेंस करवा लीजिए, 100 लाख रुपया फाइनेंस कराओगे 14% के हिसाब से काम हो जाएगा। ठीक है, और इंस्टॉलमेंट 5 इक्वल इंस्टॉलमेंट, तो क्या इंस्टॉलमेंट निकालना आता है? आता है। लीजिंग में तो ना जाने कितना किया है। दूसरा अल्टरनेटिव बोलिए क्या करना। दूसरा proposal, Proposal number 2, Help Printer Limited had submitted a proposal to take over the existing printer and provide on rent the new class of sophist. बताओ, तो दूसरा कंपनी से ऑफर है, बोले एग्जिस्टिंग प्रिंटर दे दीजिए और हम आपको एक नया प्रिंटर देंगे, वो भी रेंट पर देंगे। रेंट पर मतलब यहाँ लीज पर ले जा रहे हैं, यहाँ तो आप खरीद ही रहे हो, यहाँ लीज पर ले रहे हो। कितने साल की लीज है सर? 5 साल की लीज है। लीज रेंटल कितना देना पड़ रहा है? 18 लाख रुपए देना पड़ रहा है। ठीक, और रेंटल इंक्रीज हो जाएगा 2 लाख हर साल। अब सर आज प्रिंटर बेचेंगे हम लोग पुराना वाला, उसको बेटे उसको मैं इग्नोर करते हुए चलूंगा, क्योंकि आज अगर जो पुराना प्रिंटर बेचोगे, ओल्ड प्रिंटर, चाहे आप ये प्रपोजल एक्सेप्ट करो चाहे ये प्रपोजल, ओल्ड प्रिंटर तो आपका बिकना ही बिकना है। फिर भी देखते आगे क्या है। You are required to suggest the best alternative. Discount, income tax rate है 50% और डिस्काउंटिंग रेट कितना है? 7%। You may ignore, बोलो वो हद हो गई, बोले इग्नोर कर दीजिए realisation of scrap value and their short term capital gain loss, बोले इग्नोर करने के लिए बोल दिया, बहुत अच्छी बात है, फिर तो क्वेश्चन ही खत्म हो गया। चलो जी, तो ऑप्शन नंबर 1 क्या हो जाएगा हमारा? डेट, लोन ले रहा है 100 लाख का। ऑप्शन नंबर 2 क्या है? रेंट। देखते हैं प्रपोजल 1, मतलब the loan amount payable together with interest कितने परसेंट के हिसाब से? 14% लोन अमाउंट। ठीक है, तो इक्वल एनुअल इंस्टॉलमेंट 100 लाख रुपए का लोन लेना पड़ेगा सर, कितने परसेंट के हिसाब से? 14% का पीवीएएफ से डिवाइड कर देंगे तो ये आ गया आपका इंस्टॉलमेंट। ठीक है सर, आगे क्या होगा? आगे याद करो एक टेबल बनाते थे हम लोग, ये वाली टेबल, जिसमें हम क्या निकालने की कोशिश करते थे, हम इंटरेस्ट निकालने की कोशिश करते थे ताकि उस पर टैक्स सेविंग। कैसे निकालते थे ये तो पता ही होगा। सबसे पहले ये 5 साल लिख दिया, उसके बाद इंस्टॉलमेंट लिख दिया। अब इंटरेस्ट कितना है, तो लोन कितने का, 100 लाख, 100 लाख का पहला साल फोर्टीन परसेंट, फोर्टीन परसेंट मतलब चौदह लाख रुपए इंटरेस्ट, मतलब ये जो किस्त जा रहा है इसमें चौदह लाख रुपए तो इंटरेस्ट का है, तो प्रिंसिपल पेमेंट कितने का हो रहा है, इतने का हो रहा है, मतलब सौ लाख में से इतना पेमेंट हो गया, तो बचा कितना, इतना। अब, अब इस पे इंटरेस्ट लगेगा वो आ जाएगा यहाँ फोर्टीन परसेंट, ठीक है। इतना तो लीजिंग किया होगा तो ये तो टेबल आता होगा। हमारे लिए काम की चीज़ क्या है, इंटरेस्ट। इंटरेस्ट क्यों? क्योंकि इस पे हमको टैक्स सेविंग निकालना पड़ता है, ठीक है। सिर्फ इंटरेस्ट के लिए हम ये सारा टेबल बनाते हैं। अब बस, अब हम क्या करने वाले हैं, सुनो ध्यान से। हाँ जी, फाइनल देख लेंगे कितना पैसे जाएगा। क्या इतना किस्त जाएगा? यस। इत, इस किस्त में ये इंटरेस्ट है, यस ये इंटरेस्ट है, और ये क्या चीज़ है, डेप्रिसिएशन। ये डेप्रिसिएशन है और ये इंटरेस्ट है, तो दोनों मिलाकर ये है। और क्या इस पे टैक्स सेविंग होगा? यस, टैक्स सेविंग होगा, टैक्स सेविंग। तो इतना पैसा जाएगा, उसमें से ये मेरा टैक्स सेविंग बचेगा, तो दिस माइनस दिस कर लीजिए। उनतीस लाख बारह हजार नौ सौ चार में से टैक्स सेविंग हो रहा है सोलह लाख, तो इतना मेरा पैसा बच रहा है, ठीक। उसको मैं फैक्टर से मल्टीप्लाई करूंगा, सात परसेंट का डिस्काउंटिंग रेट लेंगे, तो ये आ गया आपका फाइनल आंसर, ठीक है। वैसे भी अगर सर डिस्काउंटिंग रेट नहीं दिया होता तो fourteen one minus tax K D use करते हैं। वैसे भी सात परसेंट दिया है तो हम क्यों सात परसेंट दिया है ना, क्वेश्चन में ही दिया है शायद, क्वेश्चन में सात परसेंट दिया है, तो इससे इजी क्वेश्चन क्या होगा, ठीक है। और आपको स्क्रैप वैल्यू इग्नोर करना है तो इससे अच्छा कुछ है ही नहीं है। सीधा सीधा आंसर आ गया कि अगर हम लोन लेते हैं तो इतना हमारा कैश आउटफ्लो है। सर उससे अच्छा रेंट पे उठा रहा हूँ, रेंट पे अठारह लाख पहले साल, अठारह लाख, फिर दो दो लाख से बढ़ा देना बीस लाख, बाईस लाख, चौबीस लाख, छब्बीस लाख। इस पे टैक्स भी होगा तो नेट आउटफ्लो ये दिख रहा है, सात परसेंट से डिस्काउंटिंग करेंगे तो ये आउटफ्लो आ गया, टोटल मिलाकर ये आउटफ्लो है। तो बताइए किस में अच्छा है? Sir outflow is lower in leasing option, तो ज़्यादा अच्छा आप लीज पे ले लीजिए, आप क्यों बेकार में खरीदने का सोच रहे हो, दैट्स इट। तो लीजिंग का मैंने कहा अगर रेगुलर क्वेश्चन आया, रेगुलर क्वेश्चन मतलब ऐसा कुछ नया था नहीं इस क्वेश्चन में, ठीक है, ओके सर आगे चल रहे हैं। अब यह है क्वेश्चन नंबर कौन सा है सर जी, यह है क्वेश्चन नंबर फोर और नॉर्मल क्वेश्चन है डिविडेंड का, बिल्कुल सिंपल, सिंपल से सिंपल क्वेश्चन। पांच नंबर का आ गया तो आ गया इस टाइप का, आजकल ऐसे क्वेश्चन कहाँ आते हैं, पर चलो RTP में डला हुआ तो चलो कर लेते हैं। Earning per share sir, earning per share दिया बारह तीन के ई दिया है और ये आर दिया है और ये बी दिया है, गॉर्डन। तो गॉर्डन आपको मालूम है, यस। गॉर्डन का फॉर्मूला क्या बोलता है, D one P zero is equal to D one divided by K E minus G, या फिर मैंने आपको क्या बोला है, डी वन ऐसी भी तो निकाल सकते, ई वन माइनस बी, बात वही तो है यार। ओके सर, तो E one minus B K E minus B into R या फिर जी। तो अब देखो भाई डिविडेंड कितना है, तीन रुपए, तो सीधा मैंने तीन रुपए ले लिया। सर यहाँ आप डी वन भी तो लिख सकते थे, लिख सकते थे, आप डी वन भी लिख सकते हैं। के ई कितना है अठारह परसेंट, आर कैसे निकलेगा point seven five into point two two, तो point one six five minus point one eight three divided by M R C equal to दो सौ रुपये, सिंपल। और वॉल्टर तो आपको पता है अच्छे से, मुझे formula explain D E minus D R by K, यहाँ के ई कर लोगे, सब कुछ गिवन है तो आंसर कितना। इसमें, इसमें मुझे कुछ समझाने वाली बात थी नहीं। डिविडेंड का अगर मैं कहूँ बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है तो यस, कुछ था ही नहीं इसमें। हालांकि ये क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा है, अगर मैं कहूँ question number five, question number four तो बहुत ही ईजी था, क्वेश्चन नंबर फाइव में थोड़ी बहुत बात तो है समझने वाले। लिखा है in December 2019 AB company share was sold, मतलब सर ये शेयर का प्राइस दिया, yes P zero one forty six. A long term earning growth, growth rate दिया सेवन पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है, एक्सपेक्ट डी वन दिया three point three six. What rate of return an investor can expect to earn assuming that dividend are expected to grow along with earnings साढ़े सात percent per year. What rate of return an investor can expect? के तो के निकाल लेते, के का formula D one P zero plus G, D one दिया three point three six, P zero दिया वन फोर्टी सिक्स, साढ़े सात परसेंट ग्रोथ, तो आंसर कितना जाएगा नाइन पॉइंट एट परसेंट। ठीक है जी। आगे वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है, बोले it is expected that A B company will earn about ten percent on book value, मतलब आर दे दिया दस परसेंट, ठीक है, और बोले रिटर्न कर रहे हैं हम साठ परसेंट, साठ परसेंट रिटर्न कर रहे हैं, साठ परसेंट, ठीक है। तो बोले बताइए इस चेंज की वजह से ग्रोथ रेट क्या होगा और के क्या होगा। पहली बात ग्रोथ रेट निकालना B into R, growth rate में तो कोई दिक्कत नहीं, पॉइंट जीरो सिक्स परसेंट। के ई क्या होगा, तो अब क्वेश्चन को किस तरह से घुमाया है सर जी, पहले जो रिटेंशन रेशियो था वो मुझे नहीं मालूम, पहले रिटेंशन रेशियो नो डाउट कुछ और रहा होगा क्योंकि ग्रोथ रेट से साढ़े सात परसेंट है। तो चलो आप ऐसा भी कर सकते हो, अगर क्वेश्चन साढ़े सात परसेंट, मेरी बात समझ, साढ़े सात परसेंट ग्रोथ रेट पर डिविडेंड इतना है तो छः परसेंट पे कितना, पर मैं बिल्कुल सिंपल वे में करवा रहा हूँ। मैं ये निकाल लूँ सबसे पहले कि रिटर्न कितना करते थे। क्या मुझे पिछला ग्रोथ रेट मालूम है? यस, पॉइंट नंबर वन का ग्रोथ रेट मालूम है। क्या आर मालूम है? आर तो वही रहना, तो क्या बी निकल सकता है? यस। तो सर पॉइंट नंबर वन में ना हम पचहत्तर परसेंट, पचहत्तर परसेंट रिटर्न करते थे, ठीक है, तो सर इसका मतलब 25% डिविडेंड देते थे, 3.36 डिवाइडेड बाय 0.25, यस 25% डिविडेंड, तो 3.36 डिवाइडेड बाय 0.25, तो डिविडेंड कितना दिया जाता था 25%। उस हिसाब से अर्निंग कितनी होती थी, अर्निंग होती थी तेरह रुपए चौवालीस पैसे। यहाँ तक ठीक है। अब, अब क्या करना, अब हम 60% रिटर्न करें तो डिविडेंड कितना देते होगे, 13.44 इंटू फोर्टी परसेंट, तो अब डिविडेंड आ गया 5.3, ये आ गया बेटे डिविडेंड आ गया 5.376। बस मुझे ये डिविडेंड पता करना था इसलिए ये मैंने टाइम पास किया, बाकी तो सब सिंपल है। आंसर कितना जाएगा 9.68%। ठीक है, ठीक है सर। अब सुनो, अब, अब ऐसा है कि ये क्वेश्चन नंबर जो 6 है, सेम क्वेश्चन आपका न्यू सिलेबस की RTP में है और वह है क्वेश्चन नंबर 6। तो न्यू सिलेबस की RTP मैंने, अ, डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, तो आप वहाँ से क्वेश्चन नंबर 6 चेक करना, वहाँ मैंने समझाया हुआ। ठीक इसी तरह से क्वेश्चन नंबर इसका 7 और question number new RTP, new syllabus की RTP का क्वेश्चन नंबर 7 सेम है, जो ऑलरेडी मैंने डिस्कशन कर चुका हूँ। तो सर जी आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, आपको डिस्क्रिप्शन में जाकर देखना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर 8 न्यू सिलेबस के RTP में क्वेश्चन नंबर 11 है। क्वेश्चन नंबर 9 न्यू सिलेबस की RTP में क्वेश्चन नंबर 1 है, क्वेश्चन नंबर 1। क्वेश्चन नंबर 10 ये भी न्यू सिलेबस के RTP में डाला हुआ, क्वेश्चन नंबर 2 मिलेगा, मैंने यहाँ लिख दिया है अच्छे से। क्वेश्चन नंबर 11 जो इसका है same question, question number 3, question number 12 same question मिलेगा, क्वेश्चन नंबर 4। फैक्टरिंग है ही नहीं है न्यू सिलेबस में, तो फैक्टरिंग का क्वेश्चन डाला हुआ है, वह है क्वेश्चन नंबर 13। तो सर फैक्टरिंग भी देख ले क्या, यस लिखा हुआ है AC company limited has turnover, बोले टर्नओवर कितना है 1600 लाख, और एक्सपेक्टेड है कि ग्रोथ कितना होगा 17.9%, ग्रोथ 1600 प्लस 17.9%, तो भाई एक्सपेक्टेड टर्नओवर हो रहा है 1886.40 लैक्स। एवरेज क्रेडिट पीरियड कितना है 100, तो एवरेज डेटर्स निकल सकता है। कैसे निकलेगा, इंटू हंड्रेड डिवाइडेड बाय तीन सौ साठ की पैंसठ, कुछ लिखा नहीं है तो 360 ही ले लेते हैं, 365 भी ले सकते हो, तो एवरेज डेटर निकल जाएगा इससे। Bad debts losses are 1.5% on sales, ठीक है। The administration cost for collecting receivable 8 lakh. AC company limited decided to make use of factoring service by FS limited term as under. Factor will charge commission कितना देना पड़ेगा 1.575%, 15% रिस्क विथ रिकोर्स। समझना बेटे ये काम की चीज है।
अगर हम फैक्टरिंग एजेंसी को, फैक्टर्स को अपने डेटर्स दे देते हैं तो बैड डेट्स किसके डिपेंड करता है रिकोर्स है कि नॉन रिकोर्स। इसमें बोल रहा है पंद्रह परसेंट रिकोर्स है, पंद्रह परसेंट रिकोर्स है, इसका मतलब है अगर पैसा डूबा तो सामने वाला फैक्टर पंद्रह परसेंट हमसे वसूल करेगा, जो भी पैसा डूबा। पचासी परसेंट उनका, हमारा टेंशन नहीं। It means जो भी पैसा डूबेगा, मान लो हमारा, हमारा दस लाख डूबा तो दस लाख में से आठ लाख पचास हजार के लिए हम टेंशन फ्री हो गए, पंद्रह परसेंट उनका, पंद्रह परसेंट के लिए थोड़ा सा टेंशन आएगा, ये बोला है। हमको एडवांस कितना मिलेगा सर? हमको फोर्टीन परसेंट के हिसाब से एडवांस मिल जाएगा, दस परसेंट रिजर्व हो जाएगा। You are required to calculate the effective cost of factor. ये तो सर मैंने बहुत अच्छे से करवा रखा हूँ, और शायद इसका तो अच्छा तीन सौ साठ दिन लेना है बोला, एक साल में तीन सौ साठ दिन लेना है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या निकाल लेते हैं, ये मैंने करवा रखा हूँ, तो मैंने आपको इस तरह से नहीं करवाया जैसे इसमें, पर तो भी आपको समझ में आ जाएगा। मैं net effective cost of factoring कैसे निकालते थे, net cost of factoring divided by net advance taken. तो सबसे पहले नेट एडवांस टेकन, पहले यहाँ देख लेते हैं सोलह सौ लाख और दो सौ छियालीस, ये आ गया, ये तो ये वाला फिगर हो गया। एवरेज डेटर्स आ गया पाँच सौ चौबीस लाख, रिजर्व रखना है फिफ्टी टू पॉइंट फोर, तो ये आ गया चार सौ इकहत्तर लाख। रिजर्व के बाद हमें कितना चाहिए, चार सौ इकहत्तर लाख, पर सामने वाला फैक्टरिंग, फैक्टरिंग एजेंसी कमीशन काटेगा one point seven five percent. One point seven five percent किसका, पाँच सौ चौबीस का, नाइन पॉइंट वन सेवन, तो नाइन पॉइंट वन सेवन माइनस हो जाएगा, तो ये आ गया चार सौ बासठ पॉइंट फोर थ्री लैक्स मुझे मिलना चाहिए। पर उसमें इंटरेस्ट भी तो सामने वाला अप फ्रंट ही मानेंगे, इंटरेस्ट भी तो एडवांस में देना पड़ेगा। कितने दिन का, हंड्रेड डेज का, चार सौ बासठ पॉइंट इस पे इंटरेस्ट फोर्टीन परसेंट। तो, तो हमें नेट कितना मिलेगा सर जी, हमें नेट मिलेगा net advance taken four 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 point four five, इतना मिलेगा हमें नेट एडवांस। सर इसके विषय में हमको फैक्टरिंग के विषय में और समझना है, तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में फैक्टरिंग का लिंक दे दूंगा, मैंने तो पूरा चैप्टर डाल के रखा है, इतना आ गया। अब ये देखो कि नेट कॉस्ट कितना लग रहा है, तो कॉस्ट कौन कौन सा लग रहा है सुनो, कमीशन अगर मैं अपने हिसाब से करूं तो बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं जाएगा, सुनना मैं अपने हिसाब से यहाँ करवा। कॉस्ट में क्या गया अपना कमीशन, कमीशन क्या पहले ही निकाल चुके हैं हम लोग, यस, कमीशन कितना है नाइन पॉइंट वन सेवन, ये हो गया कमीशन। और क्या लग रहा है इंटरेस्ट, इंटरेस्ट कितना लग रहा है भाई, इंटरेस्ट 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 में सेवनटीन पॉइंट नाइन एट, ये हो गया हमारा इंटरेस्ट। इसके अलावा हमारा पैसा भी बचेगा, एडमिनिस्ट्रेशन का खर्चा बच जाएगा, कितना रुपए, आठ लाख, आठ लाख है तो सौ दिन का कितना, आठ लाख तो साल भर का, आठ इंटू सौ डिवाइडेड बाय तीन सौ साठ, तो ये हमारा बचेगा 2.22। इसके अलावा बैड डेट्स का भी खर्चा बच जाएगा। बैड डेट्स कितना, पाँच सौ चौबीस, पाँच सौ चौबीस का पंद्रह परसेंट पे तो हमारा नहीं बचेगा, पचासी परसेंट इंटू कितना, वन पॉइंट फाइव परसेंट, तो ये बैड डेट्स बचेगा सिक्स पॉइंट सिक्स एट वन। तो देखते हैं नाइन पॉइंट वन सेवन लगेगा प्लस सेवनटीन पॉइंट नाइन एट लगेगा माइनस टू पॉइंट टू टू बचेगा माइनस सिक्स पॉइंट सिक्स एट वन बचेगा। तो नेट कॉस्ट आ रहा एटीन पॉइंट टू फोर नाइन। कितने पर नेट एडवांस कितना मिल रहा है, four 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 point four one into hundred पर यह है सौ दिन का, तो तीन सौ साठ दिन का कितना चेक कर लेते हैं। Divided by four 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 point four one into hundred into तीन सौ साठ डिवाइडेड बाय सौ, तो आंसर आ गया fourteen point seven eight percent. आप इस तरह से कर सकते हो या फिर यहीं से सबकी सब एनुलाइज लेकर भी काम कर सकते हो। दोनों ही तरीके से मैंने डिस्क्रिप्शन में एक लेक्चर दूंगा मैं आपको, तो उस लेक्चर को देखोगे तो बात समझ में आ जाएगी कि यार ये तो बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये था फैक्टरिंग का क्वेश्चन। आगे चलें, ये आपका म्यूचुअल फंड का क्वेश्चन है, ऑलरेडी डिस्कशन किया हुआ है। जिन बच्चों ने, जो ओल्ड सिलेबस के बच्चे हैं, उन्होंने अगर न्यू सिलेबस की RTP नहीं देखा होगा तो पक्का देखोगे, हर क्वेश्चन आपके काम का है उसमें। तो ये ऑलरेडी क्वेश्चन नंबर फाइव मिलेगा, ठीक। ये क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन जो आपको मिलेगा न्यू सिलेबस के RTP में, question number ten, question number sixteen, question number eight, इसके अलावा सब कुछ कवर। क्वेश्चन नंबर नाइन मिलेगा, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, सेवनटीन बी और नाइन बी एक जैसा है, क्वेश्चन नंबर एटीन और question number twelve and question number nineteen. और आपको न्यू सिलेबस में कौन, अगर मैं कहूँ क्या आपको न्यू सिलेबस का पूरा RTP भी देखना है? यस सर। अगर आप न्यू सिलेबस का सारा RTP देखते हो, साथ में ओल्ड सिलेबस के ये क्वेश्चन करते हो, तो ओल्ड सिलेबस नो डाउट थोड़ा सा ज़्यादा है, तो कवर हो जाएगा आपका सब कुछ। Thank you, thank you so much, bye bye.